मौंसुन शत्र में आप सबका स्वागत है सावन का पवित्र मास चल रहा है और इस बार तो डबल सावन है और इसलिए सावन की अवधी भी ज़्यादा है और सावन मास पवित्र संकल्प के लिए पवित्र कारियों के लिए बहुत उत्तम माना जाता है और आज जब लोकतंत्र के मंदीर में इस सावन के पवित्र मास में मिल रहे हैं तो यह लोकतंत्र का मंदीर ऐसे अनेक पवित्र कारिय करने के लिए इससे बड़ा उत्तम अवसर नहीं हो सकता है मुझे विश्वास है कि सभी मानिय सावसद मिल करके इस सत्र का जनहित्म सरबाधीक उप्योग करेंगे संसद की जो जिम्मेवारी हैं और संसद में हर संसद की जो जिम्मेवारी हैं ऐसे अनेक कानूनों का बनाना उसकी विस्तार से चर्चा करना बहुत ही आवश्चक है और चर्चा जितनी ज्यादा होती है चर्चा जितनी ज्यादा पैनी होती है उतना जनहित्में दूर गामी परणाम देने वाले अच्छे निर्णे होते हैं सदन में जो मानिय सांसद आते हैं वो धर्ती से जुड़े हुए होते हैं जनता के दुख दर्द को समझने वाले होते हैं और इसलिए जब चर्चा होती है तो उनकी तरब से जो विचार आते हैं वो जड़ों से जुड़े हुए विचार आते हैं और इसलिए चर्चा तो सम्रद होती है निर्णे भी ससक्त होते हैं परनामकारी होते हैं और इसलिए मैं सभी राजनितिक दलों को सभी मानने सांसदों को इस सत्र का भरपूर उप्योग करके जन हित के कामों को हम आगे बढ़ाएं यह सत्र अनेक रुप से महत्वकाभी है क्योंकि इस सत्र में जो बिल आये जा रहे हैं वो सीधे सीधे जनता के हितों से जुड़े हुए है हमारी युवापीड़ी जो पूरी तरह डिजिटल वर्ल्ड के साथ एक प्रकारते नेत्रूत पकर रही है उस समय देटा प्रोटेक्शन बिल कि देश के हर नागरी को एक नाया विश्वास देने वाला बील है और विश्व में भारत की प्रतिष्ठा बढ़ाने वाला बील है उसी प्रकार से नेशनल रिसर्ट फाउंडेशन ये बील नारेफ नई शिक्षानिती के संदर्व में एक बहुत बड़ा एहम कदम है और इसका उप्योग अनुसंदान को बद लेना इनुवेशन को बल देना रिसर्ट को बल देना और हमारी युवा पीड़ी जो विश्व के अंदर नए उपक्रमों के द्वारा विश्व का नेत्रुत्व करना का सामर्त रखती हैं उनके लिए बड़ा आउसर देख करके आ रही हैं जन्विश्वास बिल सामान्य मानवी क परती भरोसा करना अने कानूनों को डिक्रिमिल्रेज करना इस मुहीम को आगे बढ़ाने वाला एक बील उसी प्रकार से जो पुराने कानून है उनको खतम करने के लिए भी एक बील में प्रावधान किया जा रहा है हमारे यहां सदियों से परंपरा रही है कि जब विवाद हो तो समवाद से सुलजाया जाए मिडियेशन की परंपर हमारे देश की बहुत सद्यों पुरानी है उसको अब कानूनी आधार देते हुए मिडियेशन बिल नाने की दिशा में इस सत्र का बहुत बड़ा उप्योग है जो अनेक विवादों से सामान्य से सामान्य मानवी से लेकर के असामान्य संजोगों को भी मिल बैठकर के सुल जाने का एक मजबूत न्जीव बनाएगा इसी प्रकार से कि देंटल मिशन को लेकर के एक बील जो हमारे डेंटल कॉलेजिस के लेकर मेडिकल के छात्रों के लिए एक नई व्यवस्ता को आकार देगा ऐसे अनेक महत्वपूर्पूर्पील इस बार इस सत्र में संसज में आ रहे हैं है तब ये जन हित के हैं ये युवा हित के हैं ये भारत के उजवल भविश्च के लिए हैं मुझे भिश्वास है कि सदन में गंबीरता पूर्वगिन बिलो पर चर्चा करके हम बहुत तेजी से राष्ट हित के महत्वपूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्पूर्प साथियों आज जब मैं आपके बीच आया हूँ इस लोगतंत्र के मंदीर के पास खड़ा हूँ तब मेरा रदय पीडा से भरा हुआ है क्रोध से भरा हुआ है मनिपूर की जो घटना सामने आई है किसी भी सब्सार करने वाली घटना है पाप करने वाले गुना करने वाले कितने हैं कौन है वो अपनी जगा पे है लेकिन बेज़्जती पूरे देश की हो रही है एक सो चालिस करोड देश वाचियों को सर्मसार होना पड़ रहा है मैं सभी मुख मंत्रियों से आगर करता हूं कि वे अपने राज्य में कानून व्यवस्ता को और मजबूत करें खास करके हमारी माता और बहनों की रक्षा के लिए कठोर से कठोर कदम उठाएं गटना चाहे राजस्तान की हो जटना चाहे चत्तिस गट की हो गटना चाहे मनिपूर की हो इस देश में हिंदुस्तान के किसी भी कौने में किसी भी की राज्य सरकार में राज नीतिक बाद विवाद से उपर उठ करके कानून व्यवस्था का महत्माएं नारी का सम्मान और मैं देश वाजियों को विश्वाद दिलाना चाहता हूँ किसी भी गुलेकार को बख्षा नहीं जाएगा कानून अपनी पूरी शक्ती से पूरी सक्ती से एक के बाद एक कदम उठाएगा मनिपुर की इन बेटियों के साथ जो हुआ है इसको कभी माप नहीं किया जा सकता है बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों कर दोस्तों